वीर, तेरे जैसे लूजर लड़के की गल्फरेंड इस धर्ती पे तो नहीं बन सकती, तुझे दूसरे प्लैनेट पे जाना पड़ेगा बेटा वीर रहे जा अपने कॉलेज का सबसे बड़ा लूजर था, ना तो पढ़ाई में आगे, ना ही खेल कूद में, और लड़कियों की डिपार्टमेंट में तो उसके पसीने ही छूट जाते थे कॉलेज में हर कोई वीर का मजाग उडाता था, लेकिन किसने सोचा था कि ये फुद्दू लड़का एक दिन टाइटन ग्रह का सबसे बड़ा शूर वीर बन जाएगा डॉक्टर खुराना ने टाइटन नाम का धर्ती जैसा नया ग्रह ढूंडा था और फिर एक दिन वीर की तीन करोड की मजबूरी के चलते डॉक्टर खुराना ने वीर को टाइटन प्लानेट पर टेलिपोर्ट करने के लिए मना लिया इस टाइटन ग्रह पे आकर तुने बहुत बड़ी गलती कर दी वीर, तो कभी अपने मकसद में काम्याब नहीं हो पाएगा वीर टाइटन ग्रह पर अभी पहुचा ही था कि उसके सामने एक डरावना एलियन आखडा होता है वो 20 फीट उचा और 10 हातियों की शक्ती रखने वाला एक एडवांस्ट एलियन था वीर घबरहाट में डॉक्टर खुराना की बताए टाइटन ग्रह के देव आश्रम का मैब देखने लगता है कि तब ही वो एलियन वीर पर हमला कर देता है अगर इस एलियन की लेजर मुझे टकरा गई तो मेरा लाइफ पैक खतम हो जाएगा मुझे कैसे भी देवाश्रम पहुच अपना मकसद पूरा करना ही होगा मगर जैसे ही एलियन वीर को मारने के लिए पास आता है एक खुपसूरत वॉरियर लड़की वीर को बचा लेती है ये कैसे पॉसिबल है? तुमने मुझे क्यों बचाया? तुम तो धरती पे प्रतवी ग्रह का एक लूजर लड़का, वीर टाइटन प्लानेट के एलियन्स को कैसे हराएगा? कौन थी वो खुबसूरत वार्यर लड़की? और क्यूं बचाई थी उसने वीर की जान? क्या मकसद है वीर का टाइटन ग्रह पर? और क्या है राज देव आश्रम का? कैसे बचेगा वीर इस एडवांस्ट एलियन लाइफ वाले टाइटन प्लानेट पर? जानने के लिए डाउनलोड करें Pocket FM आप और सुनिए शूर वीर!